जी जूल्री वैसे ओनिस्टी बोलू तो मिनी को कहनों का बहुत शौक नहीं है हम इसके यहां आया है क्योंकि हमारी बहुत ही प्यारी दोस्ट शाहीं में बास उनकी जूल्री डिस्प्ले हो लिया है तो शाहीं को सपोर्ट करने आये हैं और देखने आये हैं उनके क्या डिजाइन के जी अगर मिनी को कुछ पसंद आएगा तो कर देंगे क्या चलना है अगर वो कह रहे हैं कि अगर वो कह रहे हैं तो उसका मतलब इंडिया चोड़के यह और बाहर चले जावा आतीं कि पक्वास हैं वो सिर्फे कहने की तोशिश कर रहे हैं कि एक पिछले 7-8 महीने में जो बहुत लोग मैसिश कर रहे हैं एक फोड़ा सा इंटॉल्वरेंस हो रहा है और अगर को यह कहना चाता है तो उसका मतलब यह नहीं है कि वो मुल्क छोड़के जाना चाता है वो सिर्फ एक कहने का तरीका होता है देखें इंडिया की कोई बात नहीं कर रहा है यही आप लोग मस्टेक कर रहे है जब आमिर कहते हैं कि उन्हें इंटॉल्वरेंस हो इंडिया की बात नहीं कर रहे हैं वो कह रहे हैं कि इस आज कल का माहौल इंटॉल्रेंट है उसका मतलब यह नहीं होता कि हमारा मुल्क इं स्टेटमंट उनने का इतना बुरा हमें लग आज कल कि माहौल इतना बुरा है कि किरणm asқ कि सवाल वी कहर रही है Igor नियां के चलो उठके सलगया है दाध के दिमाग में उठते हैं और हमारे दिमाग में उठते हैं उसका मतलब यह रहा सिद दि discussions Oke वो कहां गएंगे हिंदुस्तान को छोड़ के अगर हिंदुस्तान का नाम लोग बाहर जानते हैं तो वो आमिर खान की वज़े से बहुत एक उनका contribution है अब अनुपन खेष जी का क्या एजंडा है मुझे नहीं मालूँ वो क्या किसली है वो कह रहे हैं लेकिन मेरा जो point of view और वो मैं आगे रख रहा हूं और टोटली सपोर्ट जो आमिर कह रहे हैं टोटली सपोर्ट जो शारूप ने कहा था जो आपको शर्टिफिकेशन देगे हैं अब टिकेट खरीकते जाके ऐसा नहीं है कि आवा किस चल रहा है तो सारे बच्चों को जबदसी उसमें डाल रहे हो बोल रहे हैं आप किस देखो टिकेट खरीत के जाना परता है 300-400 रुपे का जिसको देखना देखे जिसको नहीं देखना नहीं देखे लेकि इस किसम की चीज हैं कि यार 40 सेकंड का कि बहुत लंबा होता है इसको आट सेकंड कर लेते हैं ये तो मुझे लगता है कि फिल्मेकर के लिए एक डिस्रिस्पे अब कमीं पॉजेक्ट मेरा यार मैं भी सोच रहा हूं कुछ अब रितिक से बात चल रही है और भी आक्टर से साथ चल रही है रितिक के साथ साजल और मेरी काफी एक अडवांस बात चल रही है लेकिन अब कोई ऐसी इस वेच कुछ हो मैं भी कुछ हो जब वह आएगी कहाणी तो हम हंड़ड पसंट कहां तरही है रहा है मने बहुत सुंदर रिंग पहन रख्ये है इसको मुझे आज वेस्तन कपरे पहनने थे है और वार्णी किया है मुझे रिंस पेनना बहुत अच्छा लगता है, so I'm very pleased. Actually, it's hard again, so I actually feel very special when I wear rings, because all of my mother's jewellery was stolen, so I don't have anything really. I'm an Australian citizen, but as an Indian resident and a true blue Indian lover, I think that India is a very, very pluralistic society, where people live in tandem very happily. However, in any democracy, in any society, when there are so many religions co-existing, so many cultures co-existing, there will always be some element of communal friction. So, we have to take everything with a pinch of salt. अजिए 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 ब्लाक इन वाइट नहीं होती है, मैंने टॉलरेंस भी देखी है, मैंने काफी सारी चीज़े ऐसी भी देखी है, I mean, हमारी जो हायराखी होती है, रिलिजिन को भी ना लो तो, अगर आप देखो कि कोई अपने नीचे वाले को कैसे, के साथ कैसे बिहेव करेगा, मैं सेट पे देखती हूं का भी कबार, कि कोई बड़े, बत्तर आदमी किसी छोटे आदमी को कैसे बात करते हैं, तो यहाँ पे हायराखी बहुत है इंडिया करते हैं, थोड़ा मुझे लगता है कि कन है, नहीं, मैं किसी और की स्टेटमेंट के बारे में बात नहीं कर रही हूं, मैं अपने बारे में बात कर रही हूं, जो मुझे लगता है, जो मैंने देखा है, मैं सिरफ तांच साल से रही हूं इंडिया में, तो मेरा जो परस्पे So it's not fair also for me to judge because India has been a wonderful place for me. So I think it's a very sensitive issue. और आप ऐसे किसी को ने कह सते कि आप ऐसे सोचते या ऐसे ली सोचते because it's a discussion that we need to have. And as actors, I think it's very important that we be able to have this discussion without being the subject of vitriol or trolling on the internet. Freedom of speech is one of the founding principles of the Indian Constitution. And if an actor or any public figure or any individual doesn't have a right to freedom of speech without a backlash, then I think that's a very big problem. अजी, में अभी एक फिल्म करे हूँ शंभाला जो अभी कुलू मनाली में शूट हो रहा है. में अभी दो दिन के लिए वापस आई हूँ भाम्बे के लिए. तो बहुत मजा आ रहा है, तंद लग रही है वापे. Thank you. बारेश आरी है, बारेश आरी है. बारेश आरी है. बारेश आरी है.